हेलो दोस्तों, नमस्कार। Sarkari Notification में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं समय समय पर यहाँ पर Sarkari Notification की सारी जानकारियाँ आपको उपलब्ध कराता रहता हूँ। तो यदि आप लोग सभी जानकारियों को समय पर पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज हम जो वैकेंसी लेकर आए हैं वह मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से है, जो कि जारी हो चुकी है और इसकी जो कि सिविल इंजीनियरिंग की है। तो इसमें जो परीक्षा होने वाली है वह तीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को होगी और जो इस फॉर्म को अप्लाई करने की अंतिम डेट जो होगी वह चौदह दो दो हज़ार इक्कीस होगी। तो आइए इस Notification को पूरा देख लेते हैं और यह Notification किसका है इसी के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा मध्य प्रदेश शासन हेतु राज्य अभियांत्रिकी सेवा परीक्षा 2020 हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। विज्ञप्ति पदों के लिए शैक्षणिक आहार निम्न प्रकार से है, यानी कि यहाँ पर आपको पूरी डिटेल दी गई है। यह civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, power engineering सभी पोस्ट दी गई हैं, सभी चीज़ें दी गई हैं। यहाँ पर इंजीनियरिंग का Notification जारी हो चुका है, तो इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं Notification में क्या-क्या दिया गया है, सभी चीज़ों को डिटेल में जानते हैं। तो जो फॉर्म भरा जाना शुरू होने वाला है वह पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो जाएगा। आवेदन पत्र केवल ऑनलाइन स्वीकार किए जाएंगे और एक पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस दोपहर बारह बजे से शुरू हो जाएगा और जो इसकी अंतिम डेट होगी वह चौदह दो दो हज़ार इक्कीस रात्रि बारह बजे होगी। और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट MPPSC dot N I C dot in पर जाकर तथा M P P S C dot com पर भी जाकर इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो इसमें यदि आपको फॉर्म भरते समय यदि कोई त्रुटि होती है तो आप लोग यहाँ पर देखिए, आप आवेदक ऑनलाइन आवेदन पर सावधानीपूर्वक जांच कर लें। यदि किसी भी प्रकार की त्रुटि होती है तो बीस एक दो हज़ार इक्कीस से सोलह दो दो हज़ार इक्कीस तक त्रुटियों का सुधार किया जाएगा और इस त्रुटि प्रति सुधार सत्र पचास रुपये त्रुटि सुधार शुल्क देना होगा, यानी कि पचास रुपये आपको शुल्क देना होगा। तो चलिए चलते हैं Notification में आगे और यहाँ पर सभी जानकारियाँ दी गई हैं, जिसे फॉर्म को भरने से पहले आप लोग इस सभी जानकारियों को ज़रूर पढ़ लें। और यहाँ पर आप लोग देख लें सभी कैटेगरी वाइज पदों की संख्या दी गई हैं, तो आप अपने कैटेगरी को ज़रूर देख लें और सभी के बारे में जान लें। और पदों का विवरण यहाँ पर दिया गया है कि पद का नाम, विभाग का नाम, आहार, शैक्षिक योग्यता क्या होगी, श्रेणी क्या होगी, वेतन जो है आपका क्या होगा। यहाँ पर दिया गया पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार एक सौ प्लस चौवन सौ ग्रेड पे भी होने वाला है।
और अगले पोस्ट का भी वेतन वही होने वाला है। तो आप लोग यहाँ सभी पोस्ट देख लें, सभी का अलग अलग डिटेल दिया गया है और उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई करें। और जो आयु सीमा रहने वाली है वह है आयु सीमा एक इक्कीस वर्ष पूर्ण कर लिए हों और चालीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। और जो यहाँ पर आयु सीमा की गणना की जाएगी वह छः नंबर पर दिया गया है, एक एक दो हज़ार इक्कीस से आयु सीमा दी की गणना की जाएगी। और यदि आपकी आयु अधिक हो जाती है तो नियम अनुसार आप यहाँ पर दिया गया है उसे देख लें किस हिसाब से आपको छूट मिलने वाली है। तो यहाँ पर आप लोग सभी Notification के हर पॉइंट को पढ़ने के बाद ही फॉर्म को अप्लाई करें। तो और जो ऑनलाइन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं वह इस प्रकार हैं। ऑनलाइन परीक्षा केंद्र, परीक्षा की तिथि तथा केंद्र। ऑनलाइन परीक्षा केंद्र तीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को दोपहर बारह बजे से दो बजे तक रहेगा। जो आपकी ऑनलाइन परीक्षा होने वाली है वह बारह बजे से दो बजे तक हो होने वाली है, यानी दो घंटे की परीक्षा होगी। और जो परीक्षा केंद्र दिए गए हैं जहाँ जहाँ पर परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी वह इस प्रकार से है। सात केंद्र बनाए गए हैं जो कि उनका नाम इस प्रकार है। कोड एक, यानी कि सभी शहरों का कोड भी दिया गया है। आपसे परीक्षा शहर में चूज करवाने पर कोड भी पूछा जाएगा, तो वहाँ पर आपको इन्हीं कोडों को भरना होगा। तो इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर, सागर, उज्जैन और सतना, और सभी के सामने उनका कोड दिया गया है। जैसे इंदौर का एक, भोपाल का दो, ग्वालियर का तीन, जबलपुर का चार, सागर का पाँच, उज्जैन का छः, सतना का सात। तो इसी प्रकार से आप लोगों को कोड को ध्यान में रखते हुए ही फॉर्म को अप्लाई करना है। तो चलिए चलते हैं और देख लेते हैं इसमें क्या दिया गया है। आयु सीमा में छूट का यहाँ पर पूरा विवरण दिया गया है, आपको किस प्रकार से आयु सीमा में छूट मिल सकती है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारे वीडियो में इसी प्रकार बने रहने के लिए धन्यवाद। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।